पूरे एलल तॉक आइभ तॉक आज हम इस किताब के बारे में बात करेंगे if you love reading books you must watch this video पूरे वीडियो देखेगा अगर आपको किताबी पढ़ने कर सौक है किताबी पढ़ना चाहते हैं आप पूरे वीडियो देखेगा अगर आप किताबे पढ़ना चाहते हैं तो आज हम इस किताब के बारे में बात करेंगे कि यह वाली किताब आपको क्यों पढ़नी चाहीए इस किताब में क्या क्या अन्दर डेटेल में बताया गया है पूरी चीज़े हम डेटेल में हम आपको explain करेंगे पूरी किताब के बारे में तो हम बात नहीं करेंगे लेकिन कुर्सिस करेंगे इस किताब के बारे में कि आपको ये किताब पढ़ने क्यों चाहिए तो इसमें हमने डेर सारी चीजें हाइलाइट की है लेकिन उन सारी चीजों के बारे में हम बात नहीं करेंगे इसमें कुछ पॉइंक लिखे गए हैं जो कौन-कौन से टॉपिक इसमें कवर किये गए हैं आपको फैदा होगा इस किताब को पढ़ने का तो यहाँ पर देखे इसका कवर देख लिए यह ऐसे किताब है यहाँ पर ब्रैंट रैसे इस दर आइटर आप दिस बुक और किताब क का नाम है गोल और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है how to get everything you want, how to get everything जो आप चाहते हैं, जो आपके सपने हैं, जो आपके गोल हैं, जो आपकी wishes हैं, जो कुछ भी आप चाहते हैं, how to get everything, यहाँ सब कुछ कैसे प्राप्त करें, faster than ever thought possible, जिसके बारे में कभी आपने सोचा हैं, जो चाहीं नहीं, उसको faster काफी तेजी से सब कुछ कैसे प्राप्त कर सकते हैं, अपने सपनों को कैसे पूरा कर सकते हैं, अपने wishes को कैसे पूरा कर सकते हैं, अगर आपके गोल हैं, सपने हैं, तो आपको इस किताब को जरूर पढ़ना चाहिए, तो यहाँ पर देखे, इसम बुक में दिये गए हैं, यहाँ पर जो पहला चेप्टर है, unlock your potential, अपनी छमता को जो आपने अपनी potential को बचा के रखा है, जो आपके अंदर ताकत है, छमता है, energy है, उसको अभी आपने lock नहीं किया है, आपने बचा के रखा है, उसको unlock कैसे करना है, उसका सही तरीके से इस्त कैसे करना है, जिससे आप अपने अपने goal और अपने मकसद को पूरा कर सकेंगे, पहला चेप्टर है, और आपको यह किताब, इसलिए भी पढ़नी चाहिए, take charge of your life, आपको अपने जीवन का charge लेना है, your driver of your car, आप अपनी इस गाड़ी के, इस गाड़ी के आप खुद driver है, passenger नहीं है, be a driver, passenger मत बनिये, driver बनिये, आपको जहां जाना है, खुद आप अपना decision लीजिए, तो आप अपने जीवन का charge खुद लीजिए, दोसे के उपर मत सौपिए, इसलिए आपको यह किताब पढ़नी चाहिए, कि आप अपने जीवन का charge, अपने जीवन को अपने हाथो में कैसे लेकर के इसको बहतर बना सकते हैं, इसलिए आपको यह किताब पढ़नी चाहिए, तीसरा chapter है, clarify your values, अपने जीवन के सिधान्त को कैसे समझें, उनको कैसे बहतर बनाएं, उनको कैसे आमल करें और उनको कैसे हमेशा के लिए बना करके रखें, वो आपको इस किताब म बताया गया है, analyze your belief, अपने belief को समझें, आपकी ताकत क्या है, आपका भरोसा क्या है, आप उसको कैसे बहतरी तरीके से बना सकते हैं, create your own future, आप अपने भविश को खुद बना सकते हैं, आप अपने भविश को यूर ओन फ्यूचर यूरसेल्फ, आप अपने भविश को अपने आप से लिख सकते हैं, कैसे करना है, भविश को कैसे लिख सकते हैं, कैसे बेतर बना सकते हैं, कैसे अपनी destiny को लिख सकते हैं, कैसे अपनी किस्मत को बेतर बना सकते हैं, अगर आप बनाना चाहते हैं, अपने भविश को अपनों, अपने हातों से लिखना चाहते हैं उसके लिए आपको ये किताब पढ़नी पढ़ेगी अगला है determine your true goals अपने goals समझे आपके goals क्या है आपके सपने क्या है आप dreams क्या है उनको set कैसे करना है प्रॉपर तरीके से उसके लिए आपको ये किताब पढ़नी चाहिए decide upon the major definite purpose आपके जीवन का main purpose क्या है जीवन का लच क्या है जीवन में क्या करना चाहते है आपके वल पैदा क्या इसलिए हुई ये वीडियो देखने के लिए ये पिज्या बर्गर खाने के लिए आपके जीवन का कोई मकसद होगा जो कि सायद आपको ना पता हो तो अगर आपको अपने जीवन का मकसद नहीं पता है पता करिए और उसके काम कैसे करना है उसके लिए भी आप इस किताब को बढ़ सकते हैं Start at the beginning शुरुआत कैसे करें धेर सारे लोग जीवन की शुरुआत नहीं कर पाते हैं क्या करना है कैसे करना है और उनको कैसे पूरा कर सकते है Become an expert in your field आप जो भी काम कर रहे हैं कुछ फीक तो कर ही रहे होंगे उसमें expert कैसे बने कैसे बने expert किसी भी चीज में किसी भी field में किसी भी profession में जो भी आप कर रहे हैं उसमें expert कैसे बना जाता है उसके लिए भी आप इस किताब को बढ़ सकते हैं and improve your family life and relationship अपनी family life और relationship को कैसे बेतरी दरीके से बना सकते हैं सान्ती से अपने जीवन को family में कैसे रख सकते हैं कैसे लोगों से बात करनी हैं कैसे काम और कमपूज रहा जाता है वो सारी चीज़े आपको इस किताब में आपको मिलने वाली है optimize your health and wellness health को कैसे बेतर बना सकते हैं वो भी आपको मिलेगा measure your progress आप अपनी तरक्की को measure कर सकते हैं अगर आपको नहीं बताए कि आप तरक्की कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं आप वहीं पे हैं कि उनका समाधान कैसे निकालें वो आपको इस किताब में मिलेगा associate with the right people सही लोगों के साथ अपनी संगत को अपने समय को सही लोगों के साथ कैसे गुजारें कि लोगों के साथ अपने समय को गुजारना है कि लोगों के साथ अपने समय को गुजारना नहीं है कैसे लोग आपके लिए अच्छे होंगे और कैसे लोग आपके लिए सही नहीं होंगे, वो भी आपको इस किताब में मिलेगा, make a plan of action action plan, कैसे चीजों को करना है, इस काम को करना है, तो कैसे करना है, कैसे बेतरीन तरीके से करना है कैसे नहीं करना है, इसको प्रॉपर तरीके से रोज मीजर कैसे कर सकते हैं वो आपको इसमें मिलेगा, manage your time वेल, आप अपने time को कैसे manage कर सकते हैं, time को manage कैसे करना है, and if you cannot manage your time, you cannot manage your life आप अगर समय आपने मैनेज्य को भी मै कर सकतां। और यह ओगां इसको छिखने के लिए भी आप किताब को पठ सकते हैं। यह गोल्स को रोज कैसे एजिध करें लुल्स प्रेकि पूरा किया लुझेará 있을 देख सकते हैं। विजुलाइज और गोल को अपने दिमाग में कैसे विजुल करें, कैसे सोचे, कैसे लिखें, वो सारी चीज़े आपको मिलेंगे, एक काफी ब्यारा टॉपिक है, काफी बहतरीन टॉपिक है, अपका जो सबकॉंसिस बेन है, जो आपका उचेतन दिमाग है, उसको एक्टिवे कर ले गए, तो आपको सफल होने से कोई रूप ही नहीं सकता, तो आपको करना क्या है, अपने सबकॉंसिस ब्रेन को एक्टिवेट करना है, कैसे एक्टिवेट करना है, जो कि 90% आपका सबकॉंसिस ब्रेन होता है, आपका उचेतन दिमाग होता है, कॉंसिस ब्रेन केवल 10% ह इसको अच्छे से समझने के लिए आप इस book को पढ़िए सारी चीजे आपको अच्छे से मिल जाएंगी persist until you succeed इसमें आख्री topic है persist until you succeed आपको तब तक लगे रहना है जब तक आप सफल नहीं हो जाते उसमें कैसे mental रखें सारी चीज़ों को willpower, action, energy, सारी चीज़े आपको मिलेंगी और last में क्या लिखा है, conclusion क्या है, conclusion अगर आपको समझ में आगए तो किताब पढ़ने की ज़रूती नहीं आपको conclusion में बस एक ही sentence, तीन वर्ड लिखे हैं, take action today, आज action ले लिजिए, action जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी action आप पहला action ये लख सकते हैं, अगर आपको किताब पढ़ने अच्छा लगता है, तो search करिए, Amazon Flipkart कहीं पर भी search करिए, किताब आपको मिल जाएगी, आपको अगर English आ मंगाईए, क्योंकि तब आप अपने English को भी बेतर कर पाएंगे, और ये सारे concept भी एक बार भी नहीं समझ में आएंगे, दुबारा पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आना start हो जाएगा, तो action लीजी, अभी मंगाईए, दो चार पांट दिन में आपके पास आजाएगी, start reading रोज कोशिश करिए 10-15 पेज पढ़ने की और लगातर पढ़ते रहेंगे, आपके understanding बढ़ेगी, आपके communication बढ़ेगी, आपका confidence बढ़ेगा, आपका knowledge बढ़ेगा, और यही सारी चीजी मदद करती हैं आपके जीवन को बहतर बनाने में, I hope you must have understood.